बिजनेस टुडे के एक आर्टिकल के मुताबिक mutual fund के जो ट्रस्टीज हैं जो की मतलब mutual fund जो चलाते हैं एक महीने से देखें सेबीन के जो पिछले महीने मार्स के महीने में जो सेबीने small cap and mid cap के अंदर froth building, bubble building की बात की valuation को लेकर risk जाता है तो उसको लेकर नए थोड़ी सी policies, trustees यहां पर लेकर आने की सोच रहे हैं mutual fund trustees एक तरीके से whole and soul mutual fund की होती है और present के time में सेबीने trustees को की responsibility mutual funds को लेकर बहुत जादा बरहा दी है, कुछ गरबरी होती है, mutual funds के अंदर में कोई परिसानी होती है तो trustees को वहाँ पर जिम्यदारी लेने को कहा गया है, समझने को कहा गया है, तो इस करण mutual fund trustees जो है वो सेबी की जो ये बाते हैं, small cap and mid cap को लेकर जो concern है, उसके उपर थोड़ा सा action में आते हुई यहां पर दिख रही है तो यहां पर जो mutual fund trustees हैं, वो mid cap and small cap schemes के अंदर, जो exit load होता है, जो समय सीमात है है, उससे पहले अगर आप निकल जाते हैं, कुछ mutual fund scheme में 15 दिन होता है, कुछ में 1 महीने होता है, कुछ में 1 साल होता है उससे पहले पहले अगर आप निकल जाते हो, तो आपका 1%, 0.25%, हर mutual fund scheme का लग लग होता है, exit load आपका कट जाता है, पहला तो इसको बढ़ाने की बात कर रही है, और दूसरा जो redemption, जो पैसे आप निकालते हो, और जो withdraw करते हो पैसा जो मैं बोलूं, आसान बाजा में, उसके उपर restriction लगाने की बात करें, दोनों दो चीजे समझते हैं, इसको एक के मैं खिलाफ हूँ, एक के मैं साथ हूँ, कैसे, सबसे पहले बात करते हैं, exit load की, तो देखो, अगर हम mid cap and small cap scheme में invest करते हैं, तो मैंने आपको बताया है, कम से कम 8-10 साल का timing होना चाहिए, तभी हम investment करत हैं, और अगर 8-10 साल के लिए हमने invest किया है, 1-2 साल या 5 साल का भी अगर exit load लग जाता है, या exit load बढ़ा दिया जाता है, तो हमने तो 1-2 साल या 5 साल के लिए investment किया नहीं है, उससे हमें कोई नुकसान नहीं है, जो अच्छे investor है, जो समझदा investor है, अब कोई ऐसा investor है, जिसन small cap fund में एक साल के लिए या तीन साल के लिए इंवेस्ट कर दिया तो वो उसकी गलती है exit load भी कटेगा उसका तो उसकी गलती है या अगर नुकसान में भी वो निकलेगा तो वो उसकी गलती क्योंकि small cap mid cap scheme इतने short term के लिए नहीं बने है इतने short term में तो आपको hybrid debt fund की तरफ जाना चाहिए प्रोपर equity की तरफ देखना भी नहीं चाहिए तो यह चीज़ है तो चाहे जाहे जो exit load है वो बढ़े मतलाब 2% exit load हो जाए या 3% exit load हो जाए चाहे एक साल के अंदर में exit करने पे 2-3% exit load वो ले ले बढ़ा के या फिर 1% ही exit load को एक साल से बढ़ा के दो साल करे या 3 साल करे या 5 साल कर दे कई schemes का past में हमने देखा मोतिलाल की schemes है निपॉन की schemes है जिसका 15 दिन या एक महिना exit load हुआ करता था पहले mid cap small cap schemes की उनको बढ़ा के एक एक साल तक किया गया है तो हो सकता है future में और भी mutual fund schemes है जो हो सकता है एक साल से भी exit load को आगे बढ़ाया जाया दो साल तीन साल या 5 साल तक ले जाया जाया तो कोई दिकर नहीं 5 साल तो बहुत कमूई है हो सकता है 2 साल या 3 साल तक exit load को बढ़ा के ले जाया तो मैं बिलकुल इसके साथ हूँ पाकि आपकी क्या रहा है इसके बारे में जरूब कि exist load जब बढ़ गया exit load जब बढ़ा दिया गया तो redemption मैं आज मैंने invest किया मैं अगले मैने रिडिंब करना चाहूं या एक सलभाद या तीन सलभाद या 5 सल बाद या 10 सал या 50 सल वह mutual fund की खासियत ही ही है कि mutual fund में कोई रेस्ट्रिक्षन नहीं है जब पैसा मन करें जितना पैसा मन करें इंवेस्ट करो जब पैसा मन करें जितना मेरा पैसा मन करें निकाल लो और यहां पर इसके उपर restriction लगा दिया जाएका चाहिए वह में इंवेस्टर की भलाई के लिए ही लगाई जा रही हो लेकिन कई सारे इंवेस्टर को थोड़ी से दिक्कत हो सकती है इसके करन इवन मैं भी इस चीज के सपोर्ट में नहीं हूँ कि विद्रॉल पर restriction लगा रहे हैं ठीक है S.I.P. पर आप लगा रहे हो लमसम पर लगा रहे restriction अच्छी चीज है लेकिन मेरा पैसा जहां पर इंवेस्टर है वहाँ से मुझे अपना ही पैसा निकालने के लिए चाहे कोई भी रीजन हो मुझे किसी तरीके का restriction बरदास्त नहीं है तो इस तरीके की अगर policy कोई निकल के आती है तो in my opinion ये एक बहुत big decision बुरा decision होगा regulators की तरफ से in my opinion ऐसी कोई जो policy है वो नहीं आनी चाहिए कोई restriction नहीं आना चाहिए पैसा डालने पर restriction आ ठीक है लेकिन पैसा निकालने पर नहीं आना चाहिए ये कोई official announcement इसको लेकर नहीं हुई है business today के जो report है उसकी according में आपको बता रहा हूँ ये सारी चीजे और news media से ही तो य ये दिरे करके इसकी पुष्टी होती है तो exit load के बारे में तो मैंने बताया कि वहाँ पे निपॉन और मौतिलाल के कुछ skims के अंदर बढ़ाए भी गई है तो कुछ तो इस report में सच्चा ही है जो कि हमें देखने को मिला भी है अब आगे चलके हमें देखनों के मिले है क्या नहीं होगा in my opinion